क्या कारण था Pakistan की शानदार प्रदर्शन का, ये प्लेयर बनेंगे नए Babar. जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप सबसे बात करूंगा Pakistan टूर ऑफ श्रीलंका की। आप सभी को बता दूं, ये थी दो टेस्ट मैच की सीरीज जो कि खेली गई थी श्रीलंका में, जहां पहला टेस्ट मैच हुआ था गाले में और दूसरा टेस्ट मैच हुआ था कोलंबो में। बात करें अगर इस सीरीज की तो पहला टेस्ट चालू हुआ था 16 जुलाई से और वहीं दूसरा टेस्ट चालू हुआ था 24 जुलाई से। आप सबको बता दूं कि Pakistan ये सीरीज बड़े ही आराम से और बड़े ही डोमिनेंट तरीके से 2-0 से जीता है। श्रीलंका को उनके घर में जाके ही बहुत बड़े मार्जिन से हराया है। उसी के साथ साथ दूसरा टेस्ट मैच तो Pakistan जीता था एंड इनिंग्स एंड 222 रन से सबसे बड़ी डिफीट आज तक की श्रीलंका की कोलंबो के ग्राउंड में। तो दोस्तों आप सबको बता दूं कि इसका एक बहुत बड़ा कारण था कि Pakistan इतनी सक्सेसफुल रही श्रीलंका जाके। उसका कारण था Pakistan का मिडिल ऑर्डर के दो बेहतरीन Players जिनका नाम है saud shakeel और Salman Ali Agha. जी हाँ दोस्तों, इन दोनों Players का नाम आप आगे जाके बहुत ज्यादा सुनेंगे। उसका कारण ये है कि बहुत ही सॉलिड प्लेयर है, एक लेफ्ट हैंडेड है saud shakeel तो दूसरा राइट हैंडेड है Salman Ali Agha. दोनों ही Players बहुत ज्यादा शानदार प्रदर्शन दिखाते हैं। बात करें saud shakeel की तो नंबर 5 पर उतरते हैं Pakistan के लिए और वहीं Salman Ali Agha आते हैं नंबर 7 के लिए। किसी भी टीम को अगर अच्छा परफॉर्म करना होता है दोस्तों, तो हम सबको पता है कि उनका मिडिल ऑर्डर खास करके टेस्ट मैचेस में बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए कि कभी आपका टॉप ऑर्डर परफॉर्म ना करे तो आप परफॉर्म कर जाएं और कभी आपका टॉप ऑर्डर परफॉर्म करे तो आप लोअर ऑर्डर पर आके अच्छा परफॉर्म करें। अब बात करें दोस्तों saud shakeel की तो इन्होंने स्टार्टिंग से ही अपने करियर में बहुत ज्यादा Impress करा है। बात करें पहले टेस्ट मैच की जो कि खेला गया था गाले में, तो इन्होंने बनाए थे 208 रन और उसी मैच में Salman Ali Agha ने उसी इनिंग्स में बनाए थे 83 रन। तो दोस्तों 300 रन तो इन दोनों बैट्समैन ने ही जोड़ दिए थे और शानदार तरीके से अपनी पार्टनरशिप दिखाई थी। वहीं बात करें सेकंड टेस्ट मैच की फर्स्ट इनिंग्स की, जहां Pakistan ने सिर्फ एक ही इनिंग्स खेली, तो Salman Ali Agha ने बनाए 132 रन not out और वहीं saud shakeel ने बनाए 57 रन। बात करें अगर अब दोनों ही Players के एवरेज की दोस्तों, तो आपको बता दूं Salman Ali Agha की एवरेज है इंटरनेशनल टेस्ट करियर में 47.71 की और वहीं saud shakeel की एवरेज है 85.7 की। अब आप ये नंबर देखिए, लोअर ऑर्डर बैट्समैन के लिए saud shakeel की तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और Salman Ali Agha के लिए नंबर 7 पे शानदार पोजीशन है। इसी के साथ साथ आपको बता दूं कि वो ऑफ ब्रेक भी डालते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी बॉलिंग भी करते हैं Salman Ali Agha. अब इन दोनों Players के साथ ऐसा ही चलता रहा तो Pakistan बहुत ज़्यादा आगे जाके अच्छा परफॉर्म करेगी। डब्ल्यूटीसी की भी अभी बात करें तो Pakistan है नंबर 1 टीम wtc table में। आप सबको बता दूं कि पिछले जो दोनों डब्ल्यूटीसी साइकिल हुई थी उसमें Pakistan ने अच्छा परफॉर्म नहीं करा था, दोनों ही डब्ल्यूटीसी साइकिल्स में वो नहीं आ पाई थी। आपको बता दूं टॉप 2 टीमें करती हैं क्वालिफाई फाइनल के लिए और अगर ऐसा ही चलता रहा, Pakistan ने ऐसी ही परफॉर्मेंस दिखाई, क्योंकि बाहर जाके भी अगर आप जीत रहे हैं तो आप अपने घर की सीरीज भी आराम से जीत सकते हैं, और ऐसा ही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब हम Pakistan को डब्ल्यूटीसी फाइनल में देख लेंगे और हो सकता है कि उनका मैच हो जाए इंडिया के खिलाफ। आपको बता दूं कि इंडिया लास्ट दो डब्ल्यूटीसी की फाइनलिस्ट रह चुकी है, जहां पहला मैच हम हारे थे न्यूजीलैंड से और दूसरा हारे थे हम ऑस्ट्रेलिया से, और ऐसा ही चलता रहा जहां इंडिया भी स्ट्रांग रही और Pakistan भी स्ट्रांग रही, तो वो दिन दूर नहीं जब हम डब्ल्यूटीसी फाइनल देखें इंडिया और Pakistan के बीच में। आप सबको बता दूं कि इंडिया और Pakistan ने लास्ट टेस्ट मैच खेला था 2008 के दिसंबर में। जी हाँ दोस्तों, इतना पुराना मैच था इंडिया और Pakistan का, और अब यही देखना होगा कि डब्ल्यूटीसी का जो फाइनल होगा 2025 में तो कौन सी होंगी वो दो टीम्स। आप सभी को कैसी लगी इन दो Players की परफॉर्मेंस कमेंट्स में हमें जरूर बताएं, और इसी के साथ साथ हमारे चैनल toofan sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.